आज है 9 अक्टूबर और कल 10 अक्टूबर को आपका यूपीएससी सिविल सर्विसेज का प्रीलिम्स एग्जाम है 2021 का। बहुत से लोग सोच रहे हैं कि एग्जाम कल होगा, लेकिन नहीं, आपका एग्जाम आज से शुरू हो जाएगा। कैसे? सबसे पहली बात, कल एग्जाम में जाने के लिए, सुबह एग्जाम में फ्रेशली जाने के लिए आपको आज रात को टाइम से सोना है। ये पॉइंट बहुत ही बेसिक पॉइंट है, लेकिन फिर भी रिपीट कर रहा हूं। हर साल ओवर द ईयर्स मैंने देखा है कि आधी रात को एस्पिरेंट्स का ईमेल आता है कि सर एंग्जाइटी की वजह से सो नहीं पा रहे, डर की वजह से सो नहीं पा रहे। अगर आज रात को ठीक से सोओगे नहीं कि सर आज तो मैं सोच रहा हूं पूरी रात रिवीजन कर लूं, पूरा साल मेरे को कम पड़ गया, लेकिन आज रात रात में मैं पूरी लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम सब निपटा दूंगा, ऐसा कोई स्टंट मत करिएगा। आज जितना भी पढ़ लीजिए रात को, लेकिन अगर कल सुबह नींद पूरी नहीं हुई तो एग्जाम हॉल में दिमाग नहीं चलेगा। सी सैट का पेपर दोपहर में होता है, तब तक आधी एनर्जी ड्रेन हो चुकी होती है। जीएस में फिर भी चल जाएगा, सी सैट में बहुत ज्यादा एनर्जी लो हो जाएगी। सो इट्स बेटर कि सबसे पहले आप अपने आप को चार्ज करें, अपने आप को पूरी रात चार्ज करें और कल अपना बेस्ट दें। जितनी पढ़ाई होनी थी हो गई है। इसके अलावा अब आप कुछ घंटों में, अब एग्जाम कुछ घंटे दूर है, नॉट इवन 24 आवर्स दूर। जब मैं वीडियो डाल रहा हूं 24 घंटे भी नहीं बचे हैं एग्जाम में। तो जो पूरे साल में होना था वो हो चुका है। और आज रात को जो सबसे क्रूशियल टाइम है, you have to charge yourself. बिना बैटरी के फोन नहीं चलेगा। टाइम से सोना, एग्जाम के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। 3 से 4 अलार्म लगा के सोना, जिससे कि सुबह टाइम से उठ पाओ, और मेक श्योर सुबह टाइम से निकल रहे हो घर से। सर एग्जाम हॉल तो बगल में ही है, एग्जाम हॉल तो 1 किलोमीटर है, 2 किलोमीटर है, कुछ भी हो एटलीस्ट 1-1.5 घंटा एडवांस में वहां पे जाके पहुंच जाना, क्योंकि आपको नहीं पता रास्ते में कहां ट्रैफिक मिल जाएगा। जिस भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से जा रहे हो, कैब से, गाड़ी से, स्कूटर से, कुछ खराब हो जाए रास्ते में, बफर टाइम लेके चलना, नेक टू नेक मत जाना कि बस एग्जाम तो अभी इतने बजे तो मैं बस 15 मिनट पहले निकलूंगा, सामने ही एग्जाम हॉल। नहीं, थोड़ा एडवांस में निकलना, वहां जाना, सेटिंग वगैरह देखना कि कहां से एंट्री है, कौन से रूम नंबर में बैठना है, बाहर लिस्ट लग जाती है एग्जाम हॉल के। तो ये सारी चीजों के लिए थोड़ा बफर टाइम लेके चलना। जितना पढ़ना था पढ़ लिया। ये ऐसा कोई स्टंट मत करना कि आज तो मैं पूरी रात पढ़ूंगा ही पढ़ूंगा, ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। And my advice would be कि कल एग्जाम हॉल के बाहर भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम हॉल के बाहर आधे पौने घंटे में कुछ एक्स्ट्रा हो नहीं जाएगा। ये कोई स्कूल का बोर्ड का एग्जाम तो है नहीं कि वो ही क्वेश्चन आएगा कि हाँ बैक क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 3 मैम ने बताया था इंपॉर्टेंट है, वही आएगा तो पहले उसे रिवाइज कर लूं। नहीं, इतना वास्ट सिलेबस है, कितना भी पढ़ लो एग्जाम हॉल के बाद सिर्फ आपका दिमाग का प्रेशर बनेगा। दिमाग को प्रेशर कुकर नहीं बनाना है, एकदम चिल्ड आउट रहना है। जो होगा एग्जाम हॉल में देखेंगे, जितनी पढ़ाई होनी थी हो गई। एग्जाम से पहले बहुत से एस्पिरेंट्स क्या करते हैं, ग्रुप बना के खड़े हो जाते हैं। अरे तुमने वो वाला टॉपिक पढ़ा, ये वाला करंट अफेयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे सर ने बोला था, तुमने एनवायरमेंट के लिए वो किताब नहीं पढ़ी, साइंस एंड टेक के लिए तो मैं ये पढ़ के आया हूं। इन सब चीजों से स्ट्रिक्टली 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 बचना, किसी के साथ कोई डिबेट डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है। अपने कान बिल्कुल बंद करके जाना, कौन आपके साइड में खड़े होकर क्या बात कर रहा है, कौन सा source current affair topic discuss कर रहा है, आपको कुछ सुनने की जरूरत नहीं है। बहुत से लोग ऐसा कर सकते हैं कि ठीक है इससे अभी मुश्किल सवाल पूछता हूं, इसका कॉन्फिडेंस तो पहले ही गिर जाएगा। ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपने आप में रहना है, कान बंद करके रहना, टाइम से जाना, टाइम से बाहर आना। साथ के साथ एडमिट कार्ड और फोटो आईडी कार्ड रख लेना, ओरिजिनल वाला जो फॉर्म भरते हुए रखा था, लगाया था फोटो आईडी कार्ड, वही वाला लेके जाना है। जब आप एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हो, चाहे जीएस का चाहे सीसैट का, पूरा का पूरा फोकस, सारी की सारी एनर्जीज एक ही सवाल पे होनी चाहिए जो इस टाइम आपकी आंखों के सामने है। पिछले वाला सवाल सॉल्व नहीं हुआ, पिछले चार सवाल सॉल्व नहीं हुए, मेरे को उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन सही होना चाहिए, मेरा फोकस वो होना चाहिए कि ये वाले क्वेश्चन से दो नंबर और ढाई नंबर कैसे निकालने हैं जीएस और सीसैट में, मेरा फोकस उस चीज पे होना चाहिए। पीछे जो छूट गया उसको मेरे को कंपनसेट करना है, और आगे हो सकता है जो मुश्किल सवाल आए उसको भी मेरे को इसी सवाल में कंपनसेट करना है। आधे आधे नंबर से कट ऑफ रह जाता है। तो जब जो सवाल कर रहे हो पूरा फोकस सिर्फ उसी सवाल पे होना चाहिए, क्योंकि ऐसे ही एक एक करके सीढ़ी पे कदम रखोगे तो ही ऊपर तक पहुंच पाओगे। अगर पहाड़ से नीचे खड़े होगे ऊपर देखोगे तो लगेगा यार पहाड़ बहुत बड़ा है, लेकिन धीरे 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 चढ़ते रहोगे तो अपने आप चोटी पे पहुंच जाओगे। तो स्टेप बाय स्टेप चलो, एट अ टाइम सिर्फ एक क्वेश्चन पे फोकस होना चाहिए। आगे क्या आने वाला है उसका डर और पीछे जो छूट गया उसका रिग्रेट नहीं करना है, सिर्फ जो क्वेश्चन सामने है उसी पे फोकस करना है स्ट्रिक्टली। वहां पे क्वेश्चंस के साथ ईगो दिखाने की जरूरत नहीं है, कोई कुश्ती लड़ने की जरूरत नहीं है कि ये सवाल मुझसे कैसे नहीं हुआ, मैंने तो फंडामेंटल राइट पंद्रह बीस किताबों से पढ़ा था फिर भी ये सवाल मुझसे कैसे नहीं निकल रहा। इस टाइप का एटीट्यूड एग्जाम में मत रखना। Respect the question, respect the difficulty level. अगर एक सवाल नहीं निकल रहा उसे छोड़ दो वहीं पे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाओ जो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स दिलवाएगा। वहां पे क्वेश्चन के साथ ईगो दिखाने की जरूरत नहीं है कि ये वाला मैं तो मैथ्स का चैंपियन था स्कूल में, ये सीसैट का सवाल मुझसे कैसे नहीं निकल रहा। ऐसा कोई स्टंट मत करना, लिमिटेड टाइम है, उसी के अंदर क्वेश्चंस निपटाने हैं। तो जो क्वेश्चन आता है उसको बहुत ध्यान से ओएमआर में मार्क करो, और जो नहीं आता उसको बाद के लिए छोड़ दो, आखिरी में टाइम बचेगा तो उसके बारे में सोच लेंगे। इसके अलावा जीएस का पेपर वन जब खत्म होगा उसके बाद कुछ घंटे का बीच में ब्रेक होता है और फिर सीसैट का पेपर शुरू होता है। उस ब्रेक में सिर्फ और सिर्फ अपने आप को हाइड्रेटेड रखो, फ्रेश लाइम वगैरह, शिकंजी वगैरह पी लो कहीं मिल रही है तो, कुछ खा लो लाइट सा, लेकिन कट ऑफ का डिस्कशन, हाथ में फोन आते ही आंसर की का सर्च करना, ये सब के पैनिक वगैरह में मत पड़ना कि आंसर की आ गई, आंसर की आ गई। इतनी जल्दी कोई आंसर की नहीं आ सकती कि आप एग्जाम हॉल से बाहर आओ और आंसर की आ जाए। तो ये बात आपको समझने की जरूरत है, इवन if answer की उस दौरान आ भी रही है तो 99% चांस है कि उसमें गलतियां बहुत ज्यादा होंगी, क्योंकि इतनी जल्दी आंसर की नहीं बन सकती कि 15-20 मिनट के अंदर आंसर की बन गई और वो अपलोड भी हो गई। तो कोशिश करिए इन सब चीजों से बचें, क्योंकि जीएस में आप जितने मर्जी नंबर ले, अगर सीसैट क्लियर नहीं हुआ तो उस जीएस के स्कोर का कोई पॉइंट नहीं है। तो डिस्कशन, डिबेट, कट ऑफ वगैरह की बातें जीएस के बाद नहीं करनी। घर आके जो मर्जी करो, घर आके जितनी मर्जी आंसर की देखो, वो आपके ऊपर है। लेकिन जो जीएस और सीसैट के बीच का ब्रेक है उसमें सिर्फ अपने आप पे फोकस करना है, हाइड्रेटेड रहना है। गर्मी हो रही है अभी भी, साथ के साथ कुछ खा लेना क्योंकि सीसैट में दिमाग भी चलाना है, एनर्जी भी चलानी है। हो सके तो थोड़ा बहुत मीठा खा लेना, उससे एनर्जी ज़्यादा मिलेगी थोड़ी, राइट। बाकी कोशिश करो कि आज से लेके कल तक सिर्फ लाइट फूड खाओ, कोई ये मैदा वाला खाना, फ्राइड फूड, तला हुआ ऑयली फूड वगैरह मत खाओ, बिना बात एसिडिटी, नींद आएगी या कुछ होगा। Avoid all of that, simple light food खाओ घर का और हाइड्रेटेड रहो। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखो। और बाकी जो तैयारी होनी थी वो एक साल में हो चुकी है। इसके अलावा कल तक आपको जो मेरे से बात करनी है, जो सवाल करना है, ये ईमेल आईडी मेरा लिखा हुआ है, आप मेरे से बात कर सकते हो। इंस्टेंट रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। एग्जाम हॉल के बाहर जीएस और सीसैट के बीच में भी आप मेरे से कुछ कहना चाहते हो, आप मेरे को लिखो, इंस्टेंट रिप्लाई मैं करने की कोशिश करूंगा। So I am always here. बाकी कोई भी दिक्कत हो वी कैन टॉक, आप मेरे को ईमेल कर सकते हो, राइट। ऑल द बेस्ट और डरने की जरूरत नहीं है, जो तैयारी होनी थी हो गई, अब सिर्फ कल पे फोकस करो।